आज ये चौथी एक्सरसाइज है जिसका मैं रिवीजन आज फिर करवा दूंगा आपको। मैंने इसके पहले तीन एक्सरसाइज करवा दिए हैं और उसमें जो हमें Important translation लगे हैं उसका मैंने अच्छे तरीके से वहाँ पे जिक्र किया, उसका चर्चा किया, अच्छे तरीके से आपको समझाया है किस तरीके से टेंसेस होते हैं, उनका example भी अच्छे तरीके से मैंने आपको दिया है। आज के is video में हम यही बात कर लेंगे कि चौथे जो एक्सरसाइज में कुछ हमें Important translation लग रहे हैं वो हम आपको यहाँ पे शेयर करते हैं, जो कि शायद कुछ हमें बताते समय कुछ चीज़ें जो छूट गई होंगी या फिर छूटी तो नहीं होंगी, उसका एक तरीके से यहाँ पे रिवीजन भी हो जाएगा और आपको कुछ यहाँ पे नया भी सीखने को मिलेगा। तो video को शुरू से अंत तक देखिएगा अच्छे तरीके से चीज़ों को समझने के लिए और सीखने के लिए। Grammar को बेसिक से अगर आप एकदम सीख रहे हैं तो हमेशा जो मैं video पब्लिश करता हूँ उसको आप देखते चलिए और आसानी से grammar सीखिए, कोई यहाँ पे परेशानी नहीं होगी क्योंकि मैं यहाँ से शुरू से पढ़ाता चल रहा हूँ। तो आप इसका फ़ायदा उठा सकते हैं अच्छे तरीके से क्योंकि मैं एकदम शुरुआत से स्टार्ट किया हूँ। तो अगर आप इस video को पहली बार देख रहे हैं या फिर इस चैनल पर नए हो तो आपसे मैं एक बात बताना चाहूँगा कि आप जो है शुरुआत से जाके वीडियोज़ को देख सकते हैं, अच्छे तरीके से वहाँ से चीज़ों को समझ सकते हैं। और grammar अगर आप बेसिक्स एकदम सीखना चाहते हैं तो जो एकदम शुरू से मैंने वीडियोज़ बनाए हैं वहाँ से आप जाके देखना स्टार्ट करिए और यहाँ से देखते देखते वहाँ से फिर देखते आइए। और अभी मैं ज़्यादा आगे नहीं गया हूँ तो चीज़ों को वहाँ से देखते आइए और समझते आइए। चलिए आज के is video को हम स्टार्ट करते हैं और आपको कुछ example जो मेन है उसको हम अच्छे तरीके से समझाते हैं, यहाँ पे एक्सप्लेन करते हैं। देखिए हमारे पास जो पहला example है, सूरज छिपने से पहले हम खाना नहीं खा चुकेंगे। यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया था, बिफोर आफ्टर में रूल्स क्या होते हैं। एक साइड में बिफोर मीन्स होता है पहले, तो हैड आपको पहले लगाना होता है। आप, आपको ये भी समझ लेना है कि ये कौन सा टेंस है। सूर्य छिपने से पहले हम खाना नहीं खा चुके होंगे, इसका मतलब क्या हुआ, ये फ्यूचर में है वैसे तो, तो नहीं खा चुके होंगे यानी कि हम ये पूरा होने का इसमें अर्थ आ रहा है नहीं खा चुके होंगे। ठीक है, साफ साफ इसमें क्लियर हो रहा है कि हम सूर्य छिपने से पहले खाना नहीं खा चुके होंगे। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये फ्यूचर परफेक्ट टेंस हो गया। तो फ्यूचर परफेक्ट टेंस का रूल क्या होता है, उसमें क्या होता है, विल या shall plus have gone type की वहाँ पे क्रिया लगती है। एक साइड में अगर आपको have gone type की क्रिया लगा दी है आपने, तो दूसरे साइड में आपको क्या लगाना है, first form of the verb, यानी कि जो उस यस या यस आपको क्रिया के जो यानी कि हो उसके साथ यस या यस आपको लगा देना है। जैसे यहाँ पे सन के साथ में सेट्स हुआ है, क्योंकि सन जो है वो एक वचन है, इसलिए जैसे यहाँ पे अगर हैव के साथ ईटन आ गया है, ठीक है, यानी कि थर्ड फॉर्म अगर इस साइड में है तो इस साइड में फर्स्ट फॉर्म होगा सेट, सेट का हो जाएगा सेट्स, क्योंकि सूरज अकेला है, इसलिए यहाँ पे मैंने आपको बताया कि यस या यस लगता है, अकेला हो तो आपको यस या यस का प्रयोग करना है। अगर बहुवचन आपको वाक्य वहाँ पे लगे तो वहाँ पे आपको कुछ भी नहीं लगाना है, केवल आपको वहाँ पे जैसे ये है उसी की मीनिंग आपको लिख देना है। जैसे यहाँ पे बहुवचन होता तो केवल सेट होता, ठीक है, यहाँ पे सन है इसलिए सेट्स हुआ है। तो सूर्य छिपने से पहले हम खाना नहीं खा चुके होंगे। पहले आपको क्या करना होता है, ये जो पहले होता है वाक्य को जोड़ने का काम करता है। तो पहले आपको ये वाला लिखना होता है, हम खाना नहीं खा चुकेंगे, ठीक है।
ये आपको इस साइड में लिखना होता है। फिर आपको लगाना होता है जो जोड़ने वाला वाक्य काम करता है बिफोर, ठीक है। उसके बाद सूर्य छिपने का आपको लिखना होता है इस साइड में, यानी कि इस साइड का आपका इस साइड आ जाएगा, फिर आप बिफोर लगाएंगे, फिर इस साइड का आपका इस साइड लिखा जाएगा, ऐसे ही होता है, ठीक है। यानी कि जो इसका रूल होता है आपको पता होगा, आपने अगर फ्यूचर परफेक्ट टेंस देखा होगा अच्छे तरीके से, मैंने उसको एक्सप्लेन किया है, उसका रूल्स मैंने बताया है, उसको पिछली वीडियो में मैंने क्लियर किया है, वहाँ से भी आप जाके वहाँ से आप, आप अपनी चीज़ों को जो है क्लियर कर सकते हैं। तो सूर्य छिपने से पहले हम खाना नहीं खा चुके हैं चुकेंगे तो जो यानी कि फ्यूचर परफेक्ट टेंस का जो रूल होता है वो यही होता है, विल या shall plus have gone type की क्रिया। ईटन जो होता है, गॉन का मतलब ये हुआ कि third form of the verb, ठीक है। विल लगाइए या शैल लगाइए, विल सबके साथ लगता है, आई और वी आए तो वहाँ पे आपको शैल लगा देना होता है। यहाँ पे शैल क्यों लगा है, क्योंकि आई है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आई शैल। उसके बाद नॉट आपको कहाँ पे लगाना होता है, हैव के पहले ही लगा देना होता है और शैल के बाद में। आपको एक एक चीज़ ये ध्यान रखना है, अगर वाक्य में न, नहीं है तो यहाँ पे नॉट हैव प्लस उसकी क्रिया, ये तीनों साथ में हमेशा रहती हैं, ठीक है, ये कभी चेंज नहीं होंगे। अगर नॉट नहीं है तो इसको आप नॉट निकाल दीजिए, हैव के साथ third form of the verb आप लिखेंगे। जैसे यहाँ पे ईट का थर्ड फॉर्म ईटन होता है वैसे ही, ठीक है, सभी क्रियाओं का जो भी आएगा, यहाँ पे खाना आ गया है, खा चुकना आया है तो यहाँ पे उसके लिए ईट हुआ तो ईट का ईटन हो गया थर्ड फॉर्म, ठीक है। तो यानी कि विल या शैल, आई और वी के साथ आपको शैल लगाना है, plus not have gone type की क्रिया, यानी कि not have plus third form of the verb आपको लगानी होती है फ्यूचर परफेक्ट टेंस में। उसके बाद इस साइड अगर आपका ये लग गया third form of the verb have के साथ में, तो उसके बाद इस साइड में क्या होता है, यस या यस, यानी कि जो आपकी क्रिया होगी, इसमें दो क्रियाएं हैं, जोड़े वाली क्रियाएं हैं, ये आपको ध्यान रखना है। जोड़ा वाली क्रिया मैंने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया है। तो जोड़ा वाली क्रिया का मतलब क्या हुआ कि जो दो क्रियाएं होती हैं, जैसे इसमें दो क्रियाएं कौन है, एक खाना है, एक छिपना है, ठीक है। तो दो क्रियाएं हैं, जहाँ पे पहले के बाद वाला ये है हम खाना नहीं खा चुकेंगे, इसको आपको यहाँ पे पहले एक्सप्लेन कर देना होगा, फिर बिफोर लगा के आपको इस साइड का लिखने के बाद जो इसकी क्रिया लगाएंगे उसको फर्स्ट फॉर्म में ही, फर्स्ट फॉर्म में ही रखेंगे। उसके साथ आपको ये देखना है सिंगुलर है तो आपको यस यस लगा देना है। ई एस किस में लगता है आपको ये पता होगा, जिस वाक्य के लास्ट में ओ एक्स एच एस आता है उसमें ई एस लगता है, और जिसमें ओ एक्स एच एस ना आए उसमें केवल आपको एस लगाना होता है। इसमें वाक्य में क्या आया है, सेट में टी आया है लास्ट में, तो केवल यहाँ पे एस हुआ है, ठीक है। तो इस टाइप से होता है। चलिए आगे चलते हैं हम दूसरे example पे।
आप शनिवार से पहले पुस्तकें नहीं खरीद चुकेंगे, तो यहाँ पे क्या दिया है, पुस्तकें नहीं खरीद चुकेंगे, ठीक है, ये आपको पहले लगा देना है। You will not have bought books, ठीक है, पुस्तकें के लिए यहाँ पे हो गया बॉट बुक्स। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि चाहे एक वचन हो या बहुवचन हो, सबके साथ आपको have third form of the verb ही लगानी होती है। इसके लिए यहाँ पे हैज़ हैव लगाने की ज़रूरत नहीं है, आपको सबके साथ में हैव ही लगाना है, ठीक है, आपको कहीं पे हैज़ नहीं लगाना है, चाहे जो क्रिया हो, चाहे सिंगुलर हो या प्लूरल हो, एक वचन हो बहुवचन हो, एक ही चीज़ लगानी है हैव के साथ third form of the verb, ठीक है। चलिए, you will not have bought books before Saturday, यानी कि शनिवार से पहले, तो आपके लिए यहाँ पे यू हो गया, you means तुम या आप, ठीक है। चलिए उसके बाद तीसरा example हमारे पास है, क्या दो बजे से पुलिस चोर को पकड़ चुकेगी, दो बजे तक, सॉरी यहाँ पे जो से है ये से नहीं होगा, क्या दो बजे तक पुलिस चोर को पकड़ चुकेगी, यहाँ पे आपको क्या लिखना है, पुलिस चोर को पकड़ चुकेगी, पहले ये वाला, will police have catched, ठीक है, कैच मीन्स होता है पकड़ना, जो उसका थर्ड फॉर्म होता है वो कैच्ड होता है। तो will police have catched the thief by two o'clock, ठीक है, यानी कि दो बजे तक। मैंने आपको क्या बताया है, तक के लिए अगर समय आए तो वहाँ पे आपको बाई लगाना होता है, और जैसे मेरे आने तक इस टाइप से तो वहाँ पे आपको टिल लगाना है। अगर तक के साथ में समय है, जैसे दो बजे तक, तीन बजे तक, सोमवार तक, मंगलवार तक, एक साल तक, यानी कि समय से रिलेटेड कुछ भी हो सकता है, दिन, महीना, साल, कुछ भी, ठीक है, जो भी हो, आपको अगर समय वहाँ पे मिले, वहाँ पे तक है तो वहाँ पे आपको बाई लगा देना होता है। अगर समय नहीं है, वहाँ पे अगर तक आ गया तब आपको वहाँ पे टिल लगाना होता है। जैसे मेरे आने तक, यहाँ पे होगा टिल I केम, ठीक है, दो बजे तक, टिल बाई टू ओ क्लाक, क्योंकि यहाँ पे समय है। चलिए आगे चलते हैं चौथे example पे। क्या वह कल तक इस साइकिल से दिल्ली पहुँच चुकेगा, यहाँ पे क्या है, साइकिल से दिल्ली पहुँच चुकेगा, पहले आपको ये लिखना है, will he have reached Delhi, ठीक है, by cycle, by cycle by tomorrow, यानी कि आपको साइकिल से, ये क्या है, साइकिल से क्या है, ये फ्रेज है, ठीक है, यानी कि वाक्यांश है। तो मैंने आपको क्या बताया था, से की तीन मीनिंग होती है, एक विथ होता है, एक फ्रॉम होता है, एक बाई होता है, तीनों मीन्स से ही होता है, अर्थ अलग अलग आता है। फ्रॉम आपको से के लिए वहाँ पे लगाना है जहाँ पे अर्थ अलग होने का है, और विथ आपको से के लिए वहाँ पे लगाना है जहाँ पे अर्थ साथ होने का है, और आपको बाई वहाँ पे लगाना है से के लिए जहाँ पे अर्थ के द्वारा में आए, यानी कि सफ़र करने वाली चीज़ें जहाँ पे आए वहाँ पे आपको बाई लगाना होता है। जैसे साइकिल से सफ़र किया जाता है, ट्रेन से सफ़र किया जाता है, हवाई जहाज़ से सफ़र किया जाता है, बस से सफ़र किया जाता है, मोटरसाइकिल, बाइक, कुछ भी हो, यानी कि जो चलने वाली चीज़ें, सफ़र करने वाली चीज़ें, वहाँ पे आपको उसके लिए से के लिए बाई का इस्तेमाल करना होता है। चलिए यहाँ पे उसके बाद जो वाक्यांश है फ्रॉम, बाई, विथ, ये तीनों में जब मैं शुरुआत में वीडियो बना रहा था तो उसके साथ सेकंड या थर्ड पार्ट में, सेकंड पार्ट में ही वीडियो मैंने बनाई थी अपने चैनल पे। सबसे पहले जो दूसरी वीडियो है वो आप वहाँ पे जाके देखिए, वहाँ पे मैंने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया है, फ्रेज को अच्छे तरीके से समझाया है। चलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, बाई साइकिल, ठीक है, यहाँ पे साइकिल, साइकिल से के लिए बाई साइकिल लगा है, ठीक है ना। और उसके बाद कल के लिए यहाँ पे क्या हुआ है, बाई टुमारो, क्योंकि कल तक है, ठीक है। क्या वह कल तक, कल तक के लिए आपको क्या लगाना होता है, मैंने आपको बताया कि अगर तक में समय आ जाए साथ में तो यहाँ पे बाई लगाना है, तक में अगर समय ना आए तो वहाँ पे टिल लगाना है। चलिए पांचवा example मैं बताना चाहूँगा यहाँ पे। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो SUBSCRIBE भी करिए इसी तरीके की वीडियोज हमेशा देखने के लिए, और बेल आइकन प्रेस करिएगा और नोटिफिकेशन में ऑल सेलेक्ट करिएगा ताकि हमारी हर वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल पाए और आप समय समय पे वीडियोज़ को वॉच कर पाएँ, अच्छे तरीके से उसको समझ पाएँ। यहाँ पे हमारे पास जो पांचवा example है, क्या मेरे लौटने से पूर्व तुम निबंध लिख चुकोगे। यहाँ पे मैं आपको ये बताना चाहूँगा, पूर्व के ये बाद वाला पहले लिखा जाता है यहाँ पे, उसके बाद बिफोर यानी कि पूर्व, पूर्व मीन्स होता है पहले या बिफोर, एक ही बात है। उसके बाद मेरे लौटने से I return हो जाएगा यहाँ पे। तो इस साइड का पहले आपको ये लिख लेना है, तुम निबंध लिख चुकोगे, तो will you have written essay, इस टाइप से हो जाएगा यहाँ पे, क्योंकि शुरू में क्या है इसलिए विल पहले ही आ गया है। मैंने आपको बताया है कि अगर आपको क्या का अर्थ, क्या शुरू में ये वाक्य मिले तो आपकी जो हेल्पिंग वर्ब होती है उसको पहले लिखना होता है और जो कर्ता आपका होता है यानी सब्जेक्ट होता है जो जैसे इसमें यू है उसको बाद में कर देना होता है। Will you, इसी को आपको उलट फेर यानी कि दो, दोनों चीज़ों को आगे पीछे कर देना है। You will होता है इसमें तो क्या शुरू में आया तो will you हो जाएगा और कुछ नहीं होगा, ठीक है। Will you अगर आप कर देंगे तो इसमें क्या करता ऑटोमेटिकली शुरू में आ जाएगा। तो will you have written essay before I return. I के साथ यहाँ पे रिटर्न ही क्यों हुआ, क्योंकि मैंने आपको बताया कि इस साइड में थर्ड फॉर्म will, will या shall plus third form of the verb इस साइड में होगी, उसके बाद इस साइड में क्या होगा, first form of the verb, ठीक है ना, यानी कि रिटर्न। अगर आई न होता यहाँ पे ही होता तो यहाँ पे रिटर्न्स हो जाता, ठीक है, क्योंकि आई बहुवचन है इसलिए यहाँ पे यस या यस नहीं लगेगा। यहाँ पे अगर आई न होता उसके सिवाय कुछ और होता यानी कि सिंगुलर होता ही होता सी होता तो वहाँ पे आपको यस यहाँ पे लगाना पड़ता है, रिटर्न्स हो जाता, ठीक है। बहुवचन है इसलिए केवल यहाँ पे रिटर्न हुआ है। चलिए यहाँ पे first form of the verb ही लगती है, एक वचन आए तो वहाँ पे यस या यस, अगर बहुवचन आए तो वही क्रिया आपको first form of the verb लिख देनी है। इस साइड में थर्ड फॉर्म, इस साइड में फर्स्ट फॉर्म। चलिए यहाँ पे क्या है, छठा example हमारे पास, क्या सूर्य छिपने से पहले गोपाल अपने कपड़े धो चुकेगा। तो यहाँ पे आपको ये वाला समझना है, गोपाल अपने कपड़े धो चुकेगा, ठीक है, पहले के बाद वाला पहले लिखा जाता है, ठीक है, यहाँ पे फिर आपको बिफोर लिखना है पहले के लिए, फिर आपको सूर्य छिपने के लिए लिखना है यहाँ पे, ठीक है, यानी कि इस साइड वाला इस साइड में आएगा, फिर आपको पहले यानी कि जो, जो वाक्य जोड़ रहा है बिफोर उसको लिखना है, फिर सूर्य छिपने का यहाँ पे लिख देना है, ऐसा ही करना है आपको। तो उसके लिए क्या हो जाएगा, गोपाल अपने कपड़े धो चुकेगा। तो यहाँ पे क्या आ गया है वाक्य में, इसलिए क्या हो जाएगा, विल आ जाएगा। तो will Gopal have washed his cloth before the sun sets हो जाएगा। यहाँ पे एक साइड में विल हैव वाश्ड हो गया है, यानी कि विल के साथ हैव प्लस थर्ड फॉर्म लगी है। यहाँ पे उसके बाद क्या हो गया है, first form of the verb, sun है इसलिए यहाँ पे यस आ गया है, सेट्स हो गया है। चलिए चलिए सातवें example हम चलते हैं। क्या आंधी आने से पूर्व पक्षी अपने घोंसले में पहुँच चुकेंगे? तो यहाँ पे आपको क्या समझ आ रहा है वाक्य में कि पहले वाला ये भी वाक्य है, पूर्व मीन्स पहले, यानी कि एक ही बात है। तो यानी कि आपको आपको ये लिखना है पक्षी अपने घोंसले में पहुँच चुकेंगे। तो will birds have reached in it next, ठीक है। यहाँ पे will birds have reached in it next, यहाँ पे अपने के लिए पक्षी, फल या जानवर या कोई वस्तु हो, फल सुन लीजिए ध्यान से सुनिए, फल कोई फ्रूट हो, फ्रूट नेम हो, कोई जानवर एनिमल नेम हो, ठीक है, और कोई वस्तु हो, कोई थिंग हो, ठीक है। फल, वस्तु, जानवर, ये तीनों के लिए अपने के लिए इट का यूज होता है, ठीक है। तो क्या है ये, एक प्रकार से जानवर में ही आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इट लगा देना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, will birds have reached in it next, ठीक है, अपने के लिए in it next before the storm. Storm क्या होता है, स्टॉर्म मीन्स होता है आंधी, ठीक है। स्टॉर्म कम्स, आंधी सिंगुलर है, अकेली आंधी, बहुत ज़्यादा आंधी नहीं होती, आंधी जो होती है अकेली होती है, प्राकृतिक चीज़ें, तो यहाँ पे कम्स हो जाएगा, ठीक है। चलिए आठवां example है और ये लास्ट example है। video पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल भी SUBSCRIBE कर लीजिएगा अगर नए हो तो, क्योंकि मैं इस पे इस चैनल पे आपको एकदम बेसिक से grammar लेके चल रहा हूँ और आपको अच्छे तरीके से grammar सिखाने की यहाँ पूरी कोशिश कर रहा हूँ और करवाऊँगा भी, मैंने आपसे वादा किया है। तो आप चैनल SUBSCRIBE करिए, video को लाइक कर दीजिए, क्योंकि लाइक करने से हमारा उत्साह बढ़ता है और हमको लगता है कि आप हमारी video को कितना पसंद करते हैं, कितना देखते हैं, कितना उसको अच्छे तरीके से समझते हैं। चलिए इससे हमें यही उम्मीद लगाई, आ, हम यही उम्मीद लगाते हैं। आठवें example के बारे में अगर हम बात करें, वर्षा होने से पहले मैं स्कूल नहीं पहुंच चुकूँगा। यहाँ पे क्या है, मैं स्कूल नहीं पहुँच चुकूँगा, तो I shall not have reached school, ठीक है। सारा कुछ वही है, कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। मैं इसको बार बार इसलिए करवाया ताकि आपको ये चीज़ें भूले ना, क्योंकि इसमें बहुत से लोग ज़्यादा कन्फ्यूज होते हैं और यही जो है वाक्य एग्ज़ाम में परेशान आपको करते हैं। जैसे वाक्य आपको एग्ज़ाम में ऐसे मिल गया कि मेरे आने से पहले, यानी कि डॉक्टर के आने से पहले रोगी मर चुका था, तो वहाँ पे जो इस साइड में जो अर्थ आएगा, यहाँ पे जो इस साइड में जो मीनिंग आएगी वो अलग आएगी। यहाँ पे वहाँ पे जैसे यहाँ पे रेन्स है ना, तो वहाँ पे रेंड हो जाएगा, ठीक है, बिफोर it rained. जैसे मेरे आने से पहले वर्षा हो चुकी थी, ऐसे अगर हो जाए तो यहाँ पे क्या लिखेंगे आप, यहाँ पे इस साइड में आपको हैड के साथ, यानी कि ये कौन सा मैं टेंस बोल रहा हूँ, मैंने मेरे आने से पहले वर्षा हो चुकी थी, तो ये कौन सा टेंस है, ये है पास्ट परफेक्ट टेंस। तो पास्ट परफेक्ट टेंस में और फ्यूचर परफेक्ट टेंस में अंतर होता है। क्या अंतर होता है, ये क्रियाओं का अंतर होता है इस साइड में भी, और आप फंसते कहाँ पे हैं, इस साइड में, ठीक है, इस साइड में भी आप फंस जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो पास्ट परफेक्ट होता है उसमें यहाँ पे second form of the verb लगाई जाती है, यहाँ पे रेंड हो जाता, और जो फ्यूचर परफेक्ट है इसमें आपको यह first form of the verb लगानी होती है, यही अंतर होता है और इसी में आप कंफ्यूज होते हैं। चलिए मिलते हैं आपसे नए वीडियो में नए Topic के साथ में। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए लाइक करिए और चैनल पर नए हो तो SUBSCRIBE करिएगा, बेल आइकन प्रेस करिए, नोटिफिकेशन में ऑल सेलेक्ट करिए ताकि हमारी हर वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। चलिए फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए Topic के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।